आरिन खान को लेकर काफी परिशान है सुहाना खान हर घंटे पिता शाहरुक खान को फोन कर लेती है भाई के हाल चाल क्रूस ड्रग्स केस में आरिन खान के अरेस्ट होने के बाद से शाहरुक खान और फैमिली काफी परिशान है खुच शाहरुक भी रात में ठीक से सो नहीं पा रही है और बार बार NCB को फोन कर अपने बेटे का हाल पूछ रहे है वही इसे भी चार्ण खान के बहन और शाहरुक खान की लाडली सुहाना खान भी भाई के जेल में जाने से काफी परिशान है सुहाना खान जो की देश में नहीं है वो भाई को लेकर काफी चिंता में है वो लगातार अपनी मा गौरी खान के साथ संपर्क में है और भाई के बारे में हाल चाल ले रही है खबर है कि वो हर घंटे अपने घर पर फोन करके भाई का हाल चाल ले रही है साथ ही सुहाना को अपने पिता शाहरुखान की भी चिंता हो रही है जो कि आरेंड की गिरफतारी के बाद से ही ना तो ठीक से खा रहे हैं और ना ही सो पा रही है जैसे ही सुहाना को आरेन की गिरफतारी की खबर मिली तो उन्होंने पापा और मम्मी से भारत आने की पॉमिशन मांगी थी ताकि इस मुश्कल समय में अपने घरवालों के साथ कंधी से कंधा मिला कर खड़ी रहे हाला कि पिता ने सुहाना को भारत आने से मना कर दिया वो रोज खर पर फोन करके अपने घरवालों को हिम्मत दे रही है आपको बता दे कि आरेन खान को बागी कई लोगों के साथ दो अक्टूबर की रात गोवा जा रहे एक क्रूज से एंसीवी ने गिरफतार किया था इसके बाद उनकी कोट में पेशे की गई और फिलहाल वो न्याएक हिरासत में बंध है शहरुखान उन्हें बेल दिलाने के लिए हर संभव कोशिश कर रही है उन्होंने सबसे बहतरी इन वकीलों की टीम तयार की है ताकि जल से जल आरियन जेल से बाहरा सके आरियन की बेल पर अगली सुनवाई 13 अक्टूबर को होगी